हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Quality Education के इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। और अब तक आप लोग जान चुके होंगे कि जूनियर अकाउंटेंट, कनिष्ठ लेखाकार और TRA तहसील राजस्व लेखाकार की एग्जाम की डेट घोषित हो चुकी है। बहुत जल्दी आपके सामने भर्ती का नोटिफिकेशन आ जाएगा। जो लोग सीईटी में क्वालिफाई कर पाएंगे वो लोग आगे जूनियर अकाउंटेंट दे पाएंगे। बहुत सारे वीडियो में, बहुत सारे सेशंस में आप लोग ये जान चुके होंगे कि इस भर्ती में क्या सिलेबस है, कैसे इसकी परीक्षा पैटर्न है। हम लोग भी इसके बारे में बहुत सारा डिटेल से डिस्कशन करेंगे। देखिए, जो विद्यार्थी आईएएस और आरएस का ख्वाब रखते हैं उनको छोड़ करके जिन्हें जॉब चाहिए, जिन्हें पर्टिकुलरली एक जॉब चाहिए, तो उनके लिए मैं कहता हूं बहुत बेस्ट जॉब यह है। न केवल इस जॉब में सिलेक्शन होना बहुत आसान है, बल्कि इसके बाद जॉब करना भी बहुत मज़ेदार रहेगा। एक अच्छे से ऑफिस में आपकी पोस्टिंग रहेगी, आप कार्यालय अध्यक्ष रहेंगे नहीं, आपके ऊपर किसी भी प्रकार की रेस्पॉन्सिबिलिटी और लाइबिलिटीज नहीं रहेगी। आप एज ए एडवाइज़र काम करेंगे और बहुत ही खुल करके काम करेंगे। मैं यदि इन नटशेल में कहूँ तो आप पूरी तरह से अपने आप के फ्रीडम और फ्रीलांस जॉब में रहेंगे और एक बहुत बेहतरीन जॉब में रहेंगे। आपके इसमें कार्य की विविधता भी है, आप अलग अलग डिपार्टमेंट में जा भी सकते हैं और कार्य करने में आपको बहुत मज़ा भी आएगा। दूसरा, जूनियर अकाउंटेंट के पास उस डिपार्टमेंट, उस जो ऑफिस है उसका पूरा पूरा फाइनेंशियल सिस्टम उसके हाथ में ही रहता है। क्योंकि अब आपको पता है कि सरकार में जो भी काम होता है वो नगद में नहीं होते, वो करेंसी में और मनी में नहीं होते, वो सिर्फ कागजों में होते हैं, लेकिन एज ए उतनी ही वैल्यू रखते हैं जितनी हम जैसे किसी चेक को एक लाख का भरते हैं तो उस चेक की वैल्यू एक लाख रुपए के बराबर ही है। तो उस ऑफिस का जितना भी फाइनेंशियल कामकाज है वो जूनियर अकाउंटेंट के माध्यम से ही संपन्न किया जाता है और उस कामकाज के लिए भी कार्यालय अध्यक्ष जिम्मेदार है, न कि जूनियर अकाउंटेंट। तो किसी भी प्रकार की फाइनेंशियल लाइबिलिटीज उसके पास नहीं है। कार्य करने की विविधता है, आपका ट्रांसफर बहुत सारे डिपार्टमेंट में हो सकता है। और यदि जो विद्यार्थी आईएएस आरएस को अपना सपना मान चुकर केवल उनकी ही तैयारी कर रहे हैं, उनको छोड़कर के यदि किसी को जॉब चाहिए तो भैया ये एक बहुत ही गोल्डन चांस है और अब आप लोगों को जग जाना चाहिए। इस भर्ती की इंपॉर्टेंस इतनी है कि ये पिछले 10 साल के बाद अब भर्ती आई है। 2013 की जो भर्ती आई थी उसके बाद वापस 2023 में भर्ती आई है और अगले भी कई सालों तक शायद ही ये भर्तियां आने वाली, मुझे नहीं लगता कि अगले कई सालों तक ये जूनियर अकाउंटेंट की भर्ती फिर से आएगी। एक और गोल्डन चांस ये है कि इस बार सीईटी एक बार ही हुआ है और सीईटी में कम लोग ही पास हो पाएंगे, इसलिए आप लोगों के पास गोल्डन चांस भी बढ़ता है और प्रोबेबिलिटी आपके सिलेक्शन होने की बढ़ जाती है। दूसरी बात, दोनों पेपर्स में अलग अलग आपको क्वालिफायर अंक लाने होंगे, कुछ लोग उसमें भी पिछड़ जाएंगे। चलिए वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें हैं जो आपकी इस राह में आसान कर देती है। यदि मैं एक पूरी ईमानदारी से एक बात कहूँ, कंपटीशन के इस माहौल में यदि किसी भर्ती में सबसे आसानी से सिलेक्शन होता है, सबसे न्यूनतम जो मेहनत से सिलेक्शन हो सकता है, तो वो यही भर्ती है। सबके पास चार महीने का समय है और सबके लिए एक तरह से नया सिलेबस है। सबके लिए यदि किसी ने पुस्तक पालन नहीं पढ़ रखा होगा, अकाउंटेंसी नहीं पढ़ रखी होगी, बिजनेस मेथड नहीं पढ़ रखे हो, तो सबने ही नहीं पढ़ रखे हैं। आर्ट्स वाले विद्यार्थियों के चांसेस ज़्यादा है क्योंकि आपके सिलेबस में दो पेपर में टोटल बारह सब्जेक्ट्स है, जिसमें से अकाउंटिंग, ऑडिटिंग और ये बुक कीपिंग वाले तीन सब्जेक्ट ही पर्टिकुलर कॉमर्स के हैं, बाकी सारे ह्यूमैनिटीज के स्टूडेंट उसको कवर कर सकते हैं।
अब देखिए थोड़ी सी डिस्कस मैं आपके सामने इस एग्जाम को लेकर के कर देता हूं। आपके इस एग्जाम में दो पेपर रहने वाले हैं, एक पेपर फर्स्ट और दूसरा पेपर सेकंड। ये आपका पेपर फर्स्ट हो गया, ये आपका पेपर सेकंड हो गया। क्या क्या रहने वाला है दोनों पेपर्स में, ये सब चीज़ें हम डिस्कस करेंगे। देखिए प्रत्येक पेपर के, हर एक जो पेपर है उसके छः छः सब्जेक्ट्स है। पहले पेपर में आपको हिंदी पढ़ना पड़ेगा, आपको इंग्लिश पढ़ना पड़ेगा, ये दो तो लैंग्वेज हो गई। इसके अलावा हिंदी इंग्लिश के अलावा आपको मैथ्स पढ़नी पड़ेगी, मैथ्स के अलावा आपको कंप्यूटर पढ़ना पड़ेगा, कंप्यूटर साइंस के भी कुछ टॉपिक्स है और बराबर वेटेज है इसका। कंप्यूटर के अलावा आपको यहाँ पर राजस्थान जीके भी पढ़ना पड़ेगा, राजस्थान जीके का भी एक अच्छा खासा पोर्शन इसमें है। और Hindi, English, maths, computer, Rajasthan GK के अलावा आपको जनरल साइंस भी इसमें पढ़नी पड़ेगी। देखिए इस पहले पेपर पर हम फिर से अगर एनालिसिस करें, ये छह अलग अलग पोर्शन है आपको, और ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है जिसका ये छह के छह पोर्शन बहुत मजबूत रहा हो, सब आते हो, ऐसा कोई भी स्टूडेंट शायद ही होगा जिसको हिंदी भी बहुत बेहतरीन आती हो और वो इंग्लिश में भी बेहतर हो, गणित में भी और बहुत अच्छा हो, कंप्यूटर भी उसको आता हो, राजस्थान जी के तो चलो खैर सबका ही है, साइंस भी उसको आती है, ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं है। इसलिए घबराने की आवश्यकता नहीं कि मैं इतना कब पढ़ूंगा, आपके जैसे के जैसे स्टूडेंट लेवल के ही यहाँ पर है। सबसे मजे की बात यह है, आप इन छह में से यदि अपनी स्ट्रेटेजी में कोई दो या तीन सब्जेक्ट, जैसे मैथ्स में आप 25 में से 25 सवाल कर सकते हो, हिंदी आपकी अच्छी हो सकती है, राजस्थान जीके में आप बेहतर कर सकते हो, साइंस और कंप्यूटर को ऑन एन एवरेज से भी अच्छा पढ़ सकते हो, इंग्लिश का भय है तो इंग्लिश को छोड़ना भी नहीं है, बहुत बेहतरीन कर भी सकते हो। फर्स्ट पेपर में आपको लीड भी लेनी है अगर आप चाहते हैं कि आपका सिलेक्शन हो। अब यदि हम बात करें सेकंड पेपर की, as it is second paper में भी छः के छः सब्जेक्ट है, बुक कीपिंग एंड अकाउंटेंसी, दूसरा जो है वो है बिजनेस मेथड, फिर तीसरा इसमें आ जाता है ऑडिटिंग, फिर चौथा जो टॉपिक है वो आ जाता है इंडियन इकोनॉमी। मैं इंग्लिश में लिखवा रहा हूँ, हिंदी में भी आपको बता रहा हूँ, भारतीय अर्थशास्त्र। और उसके बाद दो चीज़ें रह जाती है, एक राजस्थान सर्विस रूल्स, राजस्थान सेवा नियम, और एक सामान्य वित्तीय एंड लेख सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम, जीएफ एंड एआर। देखिए ये आपके बारह सब्जेक्ट हो गए आपके सामने, इन बारह सब्जेक्ट्स को आपको पढ़ना है। अब सेकंड पेपर में पर्टिकुलरली यदि मैं बात करूं कि ई कॉमर्स फील्ड से विद्यार्थी है उनको कितना बेनिफिट है और जो नॉन कॉमर्स है उनको कितना बेनिफिट है। देखिए ये जो तीन सब्जेक्ट है, जो बुक कीपिंग है।
बिजनेस मेथड है, ये ऑडिटिंग है, ये कॉमर्स का सब्जेक्ट है और कॉमर्स वाले स्टूडेंट बेहतर कर सकते हैं। तो अब देखिए क्या 12 में से 3 बेहतर करके आप सिलेक्शन ले सकते हैं। मैं ये नहीं कर रहा हूं कि कॉमर्स वाले नहीं ले सकते, कॉमर्स वाले भी ले सकते हैं, लेकिन आर्ट्स वालों को डरने की आवश्यकता नहीं है कि हमारा इस वजह से नहीं होगा कि हम कॉमर्स फील्ड से नहीं है। तो कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कॉमर्स फील्ड से हो, आर्ट्स फील्ड से हो, ये बारह सब्जेक्ट आपको अच्छे से करना है। अब इस बारह सब्जेक्ट्स की स्ट्रेटेजी ये बनानी है कि जो सब्जेक्ट्स बेहतर है उसे और बेहतर करना है ताकि ज़्यादा नंबर खींचे जाए, और जो सब्जेक्ट्स कम बेहतर है उसे भी बहुत अच्छा करना ताकि पिछड़े नहीं। सबसे और अच्छी इसमें रणनीति ये हो सकती है कि यदि कोई एक सब्जेक्ट्स है जो पिट भी जाए तो दूसरे सब्जेक्ट्स में आप मार्क्स स्कोर कवर कर सकते हो। ये बारह जो सब्जेक्ट्स है इनमें किसी एक में यदि नंबर कम आए, जो आपको अच्छा नहीं लगे या समझ कम आए, तो आप किसी और सब्जेक्ट में इसको रिकवर भी कर सकते हो, इसके अंक को आप रिकवर भी कर सकते हो। घबराना नहीं है, बहुत सरल सा पोर्शन है। अलग अलग चीज़ों के अलग अलग फैकल्टीज आपको पहले से बता चुके हैं। इस पूरे पोर्शन में से हर एक जो आपका है, यानी कि इसका भी वेटेज 25 प्रश्न आएंगे, 75 अंक होंगे, ये भी 25 प्रश्नों का होगा, ये भी 25 प्रश्न होंगे इसमें, ये भी 25 प्रश्न और ये भी 25, और कुल मिलाकर के ये भी 25, और 6 के 6 सब्जेक्ट्स है, तो ये सारे मिलाकर के आपके 150 प्रश्न आएंगे। कितने प्रश्न आएंगे? 150 क्वेश्चंस आएंगे, और हर क्वेश्चन का 3 अंक है और 450 अंक का आपका ये पेपर होगा। ये पैटर्न विज्ञप्ति आने के बाद हो सकता है, वैसे चांसेस नहीं है कि इसमें कुछ भी बदलाव हो, एज इट इज होगा। प्रोबेबिलिटी यही है कि विज्ञप्ति आने के बाद भी यही पैटर्न रहेगा, लेकिन यदि कोई भी छोटा मोटा बदलाव हो भी जाता है तो हम उसके अकॉर्डिंग अपनी रणनीति फिर से बना लेंगे। अभी से आपको अपनी पुराने स्ट्रेटेजी के अनुसार तैयारी शुरू कर देनी चाहिए। सेम टू सेम आपको इसमें भी रखा गया है, 25 सवाल यहाँ से भी, 25 सवाल यहाँ से भी, 25 सवाल हर एक पोर्शन से 25-25 जो सवाल है वो आएंगे, और आपको इन 25-25 सवालों को बेहतर करना। अब देखिए दोनों पेपर में आपको ऐसा नहीं है कि 6 के 6 में अलग अलग आपको 35% या 40% लाना है, नहीं। इस पूरे पेपर को मिलाकर के आपको क्वालिफाई करना, इस पूरे पेपर को मिलाकर के क्वालिफाई करना। जो मिनिमम अर्हता विज्ञप्ति में आएगी हम उस समय देखेंगे कि कितना कितना परसेंटेज अंक इसमें लाने हैं या लाने नहीं भी है, वो डिटेल नोटिफिकेशन आ जाएगा तब हम देख लेंगे। देखिए सबसे बड़ा चांसेस इसमें यह है कि आप एक सब्जेक्ट्स का दूसरे में रिकवर कर सकते हो, अपनी स्ट्रेटेजी को बेहतर बना सकते हो। ये जी एफ एंड ए आर पच्चीस प्रश्न ये आपको मैं करवाने वाला हूं और बहुत बेहतरीन और बहुत सरल भाषा में आपको ये करवाने वाला हूं। जो विद्यार्थी EO/RO की तैयारी कर चुके हैं उनको पता है कि योजनाओं के जो जिस तरह से मैंने योजनाएं करवाई, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि मैं अपनी ही बड़ाई कर रहा हूं, मैं एक स्टूडेंट्स को ये ट्रस्ट दिला रहा हूं कि जो योजनाएं करवाई है उसमें से पहले शिफ्ट में 7 और दूसरी शिफ्ट में 10 में से 8 प्रश्न मिले हैं।
तो यहाँ जीएफ एंड एआर में से आपको बहुत सारे प्रश्न एज इट इज मिलने वाले हैं, एज इट इज जैसे हम पढ़ेंगे यहाँ क्लासरूम में तो वैसे के वैसे मिलेंगे। और इसको लेकर के Quality Education का पूरा कोर्स ऐप पर अवेलेबल है, आप वहां जाकर के ये कोर्स परचेज कर सकते हैं। और मैं पूरी दावे के साथ आप लोगों को कह सकता हूं कि विद्यार्थियों, आप यदि इस कोर्स को खरीदते हैं तो आपकी तैयारी में बहुत बेहतरीन हेल्प होने वाली है। इस कोर्स की मात्र इस कोर्स की प्राइस है अभी रुपये दो हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये इसकी प्राइस है, जिसमें आपको पूरा सिलेबस मिलने वाला है और इसके साथ साथ टेस्ट सीरीज भी इसमें आपको फ्री है। टेस्ट सीरीज भी इसके साथ साथ आपकी फ्री रखी गई है, इसके साथ इंक्लूड है, अलग से जो तीन सौ निन्यानवे रुपये के टेस्ट सीरीज है वो इसके साथ फ्री है। तो ये जो कॉस्ट है ये बहुत ही मार्जिनल कॉस्ट है, बहुत ही सस्ता कोर्स है और आप लोग यदि इसको परचेज करेंगे तो बहुत बेहतर रहेगा। ये तो पूरी थी आपको सिलेबस के बारे में डिटेल। एक प्रश्न तीन अंक का है, नौ सौ का है, नेगेटिव मार्किंग वन बटा वन अपॉन थ्री है, एक बटा तीन है। वो सारी चीज़ें आपकी डिटेल नोटिफिकेशन में आपको लोगों को और अच्छे से मालूम चल जाएगी। डिटेल नोटिफिकेशन आने के बाद हम इस पर और ज़्यादा डिस्कस कर लेंगे। अब हम वापस आते हैं जी एफ एंड ए आर के। देखिए ये आपका जी एफ एंड ए आर है, वो पच्चीस प्रश्न लिए हैं और जो इन बारह सब्जेक्ट्स में से हैं तो बारहवें नंबर पे ये जी एफ एंड ए आर आपका आता है। आपको पूरा जी एफ एंड ए आर नहीं पढ़ना है। G F and A R, G से जनरल, एफ से फाइनेंशियल एंड ए से अकाउंटिंग अकाउंट्स और आर से rules. G F and A R सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियम। आप चूंकि जिस पोस्ट पे जा रहे हैं वहां बहुत सारे नियम हैं जो फाइनेंस से संबंधित काम करने में आपकी हेल्प करेंगे। इसके पर्टिकुलरली तीन वॉल्यूम हैं, तीन अलग अलग खंड है, तीनों अलग अलग खंडों में अलग अलग चैप्टर है। ये आपके सिलेबस में इतना पूरे तीनों खंड और सारे चैप्टर्स नहीं है, केवल और केवल आठ चैप्टर, वो भी वॉल्यूम फर्स्ट में से हैं, और वो भी कौन कौन से चैप्टर वन टू थ्री फोर five six, एक से छह तक लगातार, और उसके बाद चौदह और सत्रह। ये आपको चैप्टर मैं करवाने वाला हूं और पूरी कोशिश और बहुत ही सरल भाषा में करवाने वाला हूं। हिंदी और इंग्लिश दोनों टर्म यूज करके हम करवाने वाले हैं। और मजे की बात, सबसे जो खास बात है वो ये है कि हर सब्जेक्ट, हर चैप्टर के बाद आपको उस चैप्टर से बनने वाले संभावित पच्चीस प्रश्न या तीस प्रश्न या इससे भी ज्यादा जितने भी प्रश्न बन सकते हैं वो आपको एमसीक्यूज के रूप में उसी सेशन के खत्म होने के बाद, उसी चैप्टर के खत्म होने के बाद करवा देंगे। देखिए जी एफ एंड ए आर जिसमें आपका वॉल्यूम जो केवल है वॉल्यूम वन ही आपके सिलेबस में है और वॉल्यूम वन में से ही पार्ट वन ही आपके सिलेबस में है और इस पार्ट वन में से ही केवल और केवल पच्चीस प्रश्न आएंगे, डेढ़ सौ में से पच्चीस प्रश्न आएंगे और हर प्रश्न का जो अंक भार है वो तीन रहेगा, पिचहत्तर नंबर रहेंगे।
कितना कितना सिलेबस आपका रहेगा, chapter one, chapter two, chapter three, four, five, six, fourteen and seventeen. Tips पे याद होना चाहिए, जितना जटिल आपको ये लग रहा है उससे भी ज्यादा सरल करके मैं आपको इसको पढ़ा दूंगा। पिछली भर्ती में कैसे पेपर आए थे, कैसे प्रश्न आए थे, वो भी अभी हम डिस्कस करने वाले हैं। आपको पहले प्रथम दृष्टया देखने पर लगेगा कि ये तो बहुत टफ प्रश्न है, हम इसको नहीं कर पाएंगे, लेकिन विश्वास बनाए रखिए, बहुत सरल भाषा में हम उसको करवाने वाले हैं। देखिए इससे भी आगे बढ़ते हैं। ये आपके पाठ्यक्रम का विभाजन है, जो चैप्टर है। देखिए पहला चैप्टर, दूसरा, तीसरा, चौथा। पहले चैप्टर का नाम आरंभिक है, जिस तरह से यहाँ इंग्लिश में लिखा हुआ वैसा का वैसा आपके कोर्स में लिखा रहेगा। पहले चैप्टर में नियम एक से लेकर के चार तक है। नियम एक में सामान्य जानकारी है, दो में आपकी सारी परिभाषाएं दे रखी है, तीन में डीडीओ कार्यालय अध्यक्ष की और इनके बारे में चीजें दे रखी है कि विभाग अध्यक्ष कार्यालय अध्यक्ष की नियुक्ति करेगा और उसके नीचे किसी भी राजपत्रित अधिकारी को उस कार्यालय का आहरण एवं वितरण अधिकारी भी बनाएगा, जो कि उस कार्यालय में लगे अराजपत्रित जो नॉन गजेटेड कर्मचारी है उनके वेतन बिलों पर साइन करेगा। नियम चार में भी बहुत सारी बातें लिखी है कि भाई जितने भी डाउट्स है, यदि किसी भी इन नियमों के निर्वाचन में, किसी भी इन नियमों की व्याख्या में कोई डाउट्स है तो ऐसा प्रकरण वित्त विभाग के पास भेजा जाएगा वगैरह वगैरह। ये जो भी बातें हैं ये हम अपनी क्लासरूम में करने वाले हैं। दूसरा चैप्टर कहेगा वित्तीय प्रबंधन एवं नियंत्रण, general system of financial management and control, नियम पांच से छब्बीस तक। तीसरा राजस्व एवं प्राप्तियां, रेवेन्यू एंड रिसिप्ट्स, सत्ताईस से इकतालीस तक। और चौथा सरकारी धनराशियों की प्राप्ति, उसकी अभिरक्षा एवं ऐसी धनराशियों का कोषागार में भुगतान, बयालीस से साठ तक। इंग्लिश में इसलिए लिख रहा हूं, देखिए हिंदी वालों के लिए भी काम है ये, हिंदी वालों के, हिंदी मीडियम वालों विद्यार्थियों के लिए भी काम की चीज है कि यदि आप किसी भी टर्म का, जैसे मान लीजिए कि किसी भी टर्म का आप इंग्लिश में पढ़ते हो, यहाँ मैं लिख देता हूँ जैसे इसमें काम आने वाली कि राज्य सरकार के समस्त बकाया। अब आप बकाया में आपको ये लगेगा कि यार किसी को दे रखा है, आया नहीं है, लेकिन इंग्लिश में आप इसको यदि देखोगे तो इसका मतलब होगा ड्यूज। अच्छा, यहाँ आपको सेंस थोड़ा सा अलग लग रहा होगा, यहाँ अलग लग रहा होगा, चीजें अच्छे से समझ में आएगी, आप इन दोनों के साथ बहुत बेहतर फैमिलियर हो पाओगे, इसलिए ये प्रयास किया जा रहा है। सिलेबस विभाजन के बाद हम देखते हैं चैप्टर पांच में जो पावर ऑफ सैंक्शन है, इकसठ से तिहत्तर आपको रूल्स पढ़ने हैं। भुगतान जो पेमेंट्स है चौहत्तर से एक सौ चौबीस तक, यहाँ अलग से आपको पूरा का पूरा पढ़ना है। फिर चैप्टर चौदह और सत्रह, ये इतना ही आपको पढ़ना है। और सबसे अच्छी जो खास बात है वो ये है कि जैसे ही चैप्टर पहला पूरा हुआ, इसके बाद इसके जो क्वेश्चंस है, जितने भी संभावित क्वेश्चंस है वो आपको एमसीक्यूज में करवा देंगे। फिर चैप्टर दूसरा शुरू हुआ, इसको पूरा डिटेल से पढ़ाया। फिर चैप्टर टू के क्वेश्चन आंसर है वो वहां पर आपको एमसीक्यू जितने भी बन सकते हैं वो करवा देंगे। इस तरह से हर चैप्टर के बाद आपको क्लासरूम में क्वेश्चन आंसर मिलने वाले भी है। तो बहुत सारे क्वेश्चन आंसर तो आपको एग्जाम हॉल में यहाँ से एज इट इज ही मिल जाएंगे। अब देखिए थोड़ी सी हम डिस्कस और कर लेते हैं कि जो 2013 में भर्ती हुई थी उसमें जीएफएनडीआर के पेपर कैसा आया था, क्या क्या प्रश्न थे, किस किस तरीके से थे, क्या क्या उनका लेवल था। मैं कह रहा हूं अभी आपको ये प्रश्न बहुत जटिल लगते हैं, लग सकेंगे। अभी हम सारे प्रश्नों पर डिस्कस भी नहीं करेंगे क्योंकि अभी तक तो हमने पढ़ा भी नहीं है। लेकिन आप लोगों को मैं पहले बता देता हूं कि आप इस आ, पेपर को पढ़ लीजिएगा। आप, मैं इसकी पीडीएफ है जो हमारे टेलीग्राम चैनल पर भी डलवा दूंगा और आपको इस क्लास की पीडीएफ में भी डलवा दूंगा, वहां ये सारे प्रश्न आपको अवेलेबल रहेंगे। 25 प्रश्न है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ। देखिए मैं एक दो प्रश्न आपके उदाहरण के लिए ले लेता हूँ कि विभिन्न प्राधिकारियों, ये जो प्राधिकारी जो शब्द लिखा है ना, विभिन्न प्राधिकारियों, यहां कहीं लिखा हुआ होगा अथॉरिटीज को वित्तीय शक्तियों का प्रत्यायोजन। जैसे अब आप प्रत्यायोजन नहीं समझ पा रहे हैं कि भाई प्रत्यायोजन क्या है, तो डेलीगेट यानी कि किसी को अपने कार्यभार सौंपना। तो हिंदी और इंग्लिश दोनों के टर्म यदि आप काम में लेंगे तो आपको चीजें समझने में आसानी रहेगी। और मैं एक स्ट्रिक्टली आपको सलाह दूंगा, जब भी आप एग्जाम में जाएं, किसी भी एग्जाम में, वहां आप हिंदी वर्जन के साथ साथ इंग्लिश वर्जन में भी उस क्वेश्चन को जरूर पढ़ें। वो इंग्लिश वर्जन भले ही आपको नहीं आ रहा हो, मैं कह रहा हूँ इंग्लिश मेरी भी तंग है, मेरी भी कमजोर है, लेकिन समझने में बहुत ज्यादा आसानी भी वो करती है। विभिन्न प्राधिकारियों को वित्तीय शक्तियों का जो प्रत्यायोजन है वो सामान्य वित्तीय एवं लेखा नियमों GF&AR के किस भाग में विहित है? भाग एक, दो, तीन या सभी भागों में। In which part of GF and AR delegation of financial powers to various authorities have been prescribed? Part 1, second, third and all the parts. ये इस तरह से आप समझोगे तो बहुत अच्छे से समझ में आपको आ जाएगा। अगला प्रश्न है जो ये एग्जाम में आया हुआ है, इस तरह का प्रश्न है, जीए पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह में से कौन सा है जो इस प्रश्न का सही उत्तर दे रहा है? तो इसकी पीडीएफ में डलवा दूंगा, सारे प्रश्नों के हम यहाँ डिस्कस नहीं करने वाले हैं। आप लोग आगे देखिए, जैसे क्वेश्चन नंबर 128 ये इंग्लिश में है, उनतीस इंग्लिश हिंदी दोनों में है, अट्ठाईस भी इंग्लिश हिंदी दोनों में। बहुत अब देखिए जो भी एग्जाम का एनालिसिस रहेगा, हम केवल अभी पिछले पेपर के आधार पर अनुमान लगा सकते हैं, लेकिन हम इसके लिए रेडी रहेंगे कि पेपर चाहे कैसा भी आओ, हमारा स्कोर बहुत बढ़िया रहना चाहिए, ऐसा मान करके तैयारी करेंगे। ऐसा नहीं है कि पिछला पेपर सरल आ गया तो हम सरल तैयारी करेंगे, या पिछला पेपर टफ आ गया तो हम केवल टफ तैयारी करेंगे। हम समग्र और पूरी तरह से संतुलित, पूरी तरह से बैलेंस्ड तैयारी करेंगे GF&AR की, ताकि आपको एग्जाम हॉल में बहुत जबरदस्त फायदा होगा। GF&AR और RSR से आप लोगों को सबसे ज्यादा भय लगता होगा, और RSR Narendra sir करवाएंगे, वो भी बहुत सरल तरीके से आपको करवाएंगे। उन्होंने EO/RO में आपको नगरपालिका एक्ट करवाया था, एज इट इज सारे के सारे सवाल वहां मिल गए थे। हालांकि EO/RO का पेपर आपकी तैयारी के अनुकूल नहीं था, उससे भी ज्यादा नीचे सरल स्तर का पेपर था, हम उस पर डिस्कस अभी और करेंगे। तो RSR और GF&AR इन दोनों की चिंता करने की आपको अब बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है। GF&AR आपको टिप्स पे, ट्रिक्स पे याद हो जाएंगे, और मैं कहता हूं कि इस सब्जेक्ट को आपको अपना लीडिंग सब्जेक्ट्स बना लेना है। यहां भी नहीं, नौकरी करने के समय भी आपको ये चीजें बहुत हेल्पफुल रहेगी। तो इतना शिद्दत से पढ़ना है। देखिए किसी भी बर्तन में हम पानी तब भर सकते हैं जब वो पहले से खाली हो। आप अपने दिमाग को पहले से खाली रखें और चीजों को भरने का प्रयास करें। जो चीजें, जो इनफैक्ट्स, जो सूचनाएं हम आपको दे रहे हैं उनको भरने का प्रयास करें। तो GF&AR के मामले में आप बिल्कुल खाली दिमाग, बिल्कुल कोरा दिमाग, बिल्कुल कोरा मटका आप लेकर के आइए। आप में सारा पूरे मटके को हम भरने की पूरी कोशिश करेंगे। एग्जाम हॉल में वो जो संग्रहित ज्ञान है आपका, वो बहुत हेल्प करने वाला है। तो मित्रों, आप सभी का स्नेह, आप सभी का प्यार हमेशा बना रहे। पीछे भी आपने बहुत सारा स्नेह दिया, उस सब के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत साधुवाद। इस भर्ती में मैं फिर से कह रहा हूं, जो विद्यार्थी जॉब पाना चाहता है तो दो जबरदस्त फायदे हैं। एक तो सिलेक्शन होना आसान है, एक जॉब की प्रकृति इतनी मजेदार है कि आपका पूरा जीवन बहुत बेहतरीन तरीके से गुजर जाएगा। आ, मित्रों मैं ये कह रहा हूँ कि इस आ, सेशन में आपको मजा आया होगा। मजा आया तो आप कमेंट करके मुझे बताएं और बिल्कुल पर्सनली मैं आपके वन टू वन कमेंट का जवाब देने की कोशिश करूंगा। आप सभी लोग जीएफ एंड एआर को लेकर के निश्चिंत रहें। सामान्य वित्तीय और लेखा नियम के जितने भी चैप्टर्स है, जो आठ चैप्टर है, चैप्टर एक से छः और चौदह सत्रह, ये आप मुझ पर छोड़ सकते हैं और बहुत बेहतरीन तरीके से जिस तरह से Quality Education का नाम है उसी तरह का यहाँ कंटेंट आपको मिलने वाला है। उम्मीद करूंगा कि इस सफर में आप लोग मेरे साथ मिलकर के आनंद उठाएंगे। आप सबकी परीक्षाओं की मंगल कामनाओं के साथ थैंक यू.